एश्वर्या राय बचन और मशूर एक ट्रेस रेखा के आपसी रिष्टे जगदाहिर हैं दोनों ने कई मौकों पर एक दूसरे के प्रती सम्मान और प्यार जाहिर किया है रेखा ने एक मैगजीन में एश्वर्या के लिए दिल को छूलेने वाला खुला खत लिखा है जिसे पढ़कर कोई भी अंदाजा लगा सकता है कि उनके लिए पूर्व विश्व सुन्दरी के आमायने रखती है रेखा ने चिठ्थी की शुरुवात मेरी एश से की उन्होंने लिखा तुम्हारे जैसी महिला उस नदी की तरह होती है जो बिना किसी ढोंग्या बनावट के आगे बढ़ते रहना चाहती है और अपनी मनजिल पर इस इरादे के साथ पहुचती है कि वे अपनी पहचान खोने नहीं देगी उन्होंने लिखा तुम इस बात की जीती जाक्ती मिसाल हो कि साहस सभी विशेशताओं में सबसे महत्वपून है हिम्मत के बिना नेतिक तक लगातार पालन नहीं कर सकते रहा ने एश्वर्या को खुले खत में लिखा तुम अपने आप में संपूर्ण हो तुम्हें किसी को कुछ भी साबित करने की जरूरत नहीं है उन्होंने लिखा बेबी तुमने बहुत लंबा सफर तरे किया है कई रुकावटों को पार किया और अचंबेत रूप से उन्चाई हासिल की है चिठी के जरिय रेखा ने यह भी बताया कि उन्हें एश्वर्या के किस किरदार ने सबसे ज़्यादा प्रभावित किया रेखा ने लिखा जितने भी रोल मिले तुमने उन्हें बेहतरीन तरीके से निभाया पर अराध्या की अम्मा का तुम्हारा किरदार मुझे सबसे ज्यादा खुशी देता है तुम्हारे लिए बें तेहा खुशी की दुआ करती हूँ बहुत सारा प्यार जीते रहो रेखा मा बता दें कि एश्वर्या राए रेखा को मा कह कर पुकारती है फिल्म जड़बा के लिए जब रेखा उन्हें अवार्ड दे रही थी तब एश्वर्या ने कहा था मा से इस पुरस्कार को पाना समान की बात है रेखा ने भी जबाव दिया उमीद करती हूं कि कई सालों तक आपको पुरस्कार देती रही